As a relationship coach मैंने कई लोगों के रिलेशन देखे जिसमें प्यार तो बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन वो दोनों अपने पार्टनर को इस चीज़ का कभी एहसास नहीं करवा सकते कि वो कितना प्यार अपने पार्टनर से करते हैं। इनफैक्ट वो अपने आप को प्रूव कर देते कि दोनों एक दूसरे की लाइफ के विलन हैं, इतने झगड़े होते हैं। एंड मैंने कई लोगों के ऐसे रिलेशन देखे जिसमें मैच्योरिटी इतनी ज़्यादा होती है कि यार उन दोनों में फीलिंग कम होना तो भी वो दोनों रिलेशन को बहुत ब्यूटीफुल बनाते हैं, बहुत अच्छी तरह से मैनेज करते हैं। बात है जस्ट अंडरस्टैंडिंग की, बात है जस्ट मैच्योरिटी की। एंड अगर इस Video के मायने तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे अगर तुम अपने रिलेशन को लॉन्ग टर्म में देखना चाहते हो, सामने वाले को कैसे अपनी फीलिंग, अपनी चीज़ों को समझाए कि एग्जैक्टली यहाँ पर क्या हो रहा है, कैसे उनकी सिचुएशन को समझे, तो तुम्हें ना रिलेशन के बारे में कुछ चीज़ें ना एकदम क्लियर होनी चाहिए जिसके बारे में इस Video में डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज़ मैं समझाना चाहता हूँ कि तुम ना सामने वाले को वही चीज़ फील करवा सकते हो, वही चीज़ दे सकते हो जो तुम्हारे अंदर होती है। अगर तुम चाहते हो कि सामने वाले को मैं बताऊं, मैं उसको वो वाइब्स दूं कि मैं उसको कितना प्यार करता हूं, तो वो प्यार तुम्हें महसूस हो रहा है? क्या तुम खुद को प्यार करते हो? क्या तुम खुद को पसंद करते हो? नहीं, तो तुम्हारे पास है ही नहीं वो चीज़, तुम सामने वालों को कैसे दे सकते हो? नहीं दे सकते। तो सबसे पहले ना उन चीज़ों को अपने में ढूंढो यार, ठीक है, क्योंकि जो ये, ये एक वाइब्स है, लव, जो इमोशन जो तुम सामने वाले को फील करवाना चाहते हो तुम नहीं कर पाओगे, क्योंकि तुम बहुत ज़्यादा टेंशन में हो, तुम आर्ग्यूमेंट कर रहे हो, तुम लड़ रहे हो, झगड़ रहे हो कि मैं कितना प्यार करता हूँ। वो सामने वाला कभी नहीं समझेगा कि तुम कितना प्यार करते हो, वो यही समझेगा। पर तुम अपनी चीज़ों को एंजॉय करते हो, तुम अपनी दुनिया में रहते हो, खुश हो, अपने आप को प्यार करते हो, तुम्हें बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तुम उनके साथ होगे ना तो तुम्हारी वाइब्स उन्हें फील करवा देगी कि रियल में आप में प्यार है, और वो चीज़ वो फील कर पाएंगे। दूसरी चीज़ और बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़, देखो कोई भी इंसान ना किसी भी इंसान को कुछ दे नहीं सकता। इस दुनिया में कोई भी इंसान किसी भी इंसान को कुछ दे नहीं सकता। अब जो भी दोगे ना आज, तो शायद उनका महत्व आज जस्ट एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, दो साल के लिए, एक दिन तो आपने उतना कुछ किया था ना, वो कोई महत्व नहीं रहेगा। एंड आप देखते हो कि कहीं पर ऐसा मैंने देखा है या आपने भी देखा होगा कि इस समय पे कोई लड़का और लड़की किसी के लिए मरने के लिए तैयार होता है, लेकिन कुछ टाइम के बाद वो बिल्कुल ही उस पर्सन से ऊब जाता है, उनको इग्नोर करता है। आप ना किसी भी इंसान को एक ही चीज़ दे सकते हो एंड वो है एक्सपीरियंस। ये चीज़ याद रखना, आज आप किसी इंसान को कैसे एक्सपीरियंस दे रहे हो ना, वो बात बहुत ज़्यादा मायने रखती है, क्योंकि समय के साथ इंसान की समझ बदलती है, लोगों को देखने की, समझने की बहुत सारी चीज़ें उनकी बदलती रहती है।
तो आप आज उनके साथ हो तो आपके पास एक मौका है कि उस पर्सन को ना एक्सपीरियंस दो। जैसे मैंने कहा ना कि आप उनको बहुत प्यार करते होंगे, पर आप उनको जो एक्सपीरियंस दे रहे हो अभी, उनके साथ लड़ रहे हो, झगड़ रहे हो, एंड आप प्यार करते हो, वो अगर थोड़ा सा भी कुछ गलत करेगा ना तो आप ना उनके कैरेक्टर के बारे में बात करोगे, बहुत बुरी बुरी चीज़ करोगे, तो वो सारे गंदे एक्सपीरियंस दे रहे हो। अब कुछ टाइम के बाद मान लो तुमसे अलग भी हो गया, कहीं दूर है, वो तुम्हें याद करेगा ना तो तुम्हारे बुरे एक्सपीरियंस को याद रखेगा कि तब उसने मेरे साथ ये किया था। समझो, इस दुनिया में ना तुम लोगों को सिर्फ और सिर्फ एक्सपीरियंस दे सकते हो। तो यार जब भी तुम अपने पार्टनर के साथ हो ना तो उनको कुछ ऐसे अनुभव देने की कोशिश करो, ऐसे एक्सपीरियंस देने की कोशिश करो जो उसने अपनी लाइफ में कभी फील या एक्सपीरियंस ना किए हो। और हंड्रेड परसेंट जितने अलग एक्सपीरियंस होते हैं ना, वो इंसान लंबे समय तक याद रखता है। आप किसी को बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, उनके लिए मर सकते हो, ये चीज़ें भी वो भूल सकता है, लेकिन एक्सपीरियंस इंसान लंबे समय तक याद रखता है। तीसरी चीज़ हमेशा याद रखो कि कोई भी रिश्ता है उसे खूबसूरत बनाने का एक ही तरीका होता है कि उसमें फ्रेंडशिप ऐड होनी चाहिए। कोई भी रिश्ता है, ठीक है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का, हस्बैंड वाइफ का, भाई बहन का, या दोनों भाई के बीच का रिश्ता, आप देखोगे कि वो रिश्ता खूबसूरत तभी लगेगा जब उसमें ना फ्रेंडशिप होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है कि दो भाई ना दो भाई की तरह नहीं रह रहे, वो दो दोस्त की तरह रह रहे। गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड सिर्फ गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड की तरह नहीं, दोस्त की तरह। अब दोस्ती में एक जो खास बात होती है, इनकी एक हल्कापन होता है, एक अपना उसमें एक नशा होता है कि उसमें चीज़ें ना इतनी ज़्यादा सीरियस नहीं होती कि भाई है तो उसको रिस्पेक्ट से ही भाई बात करना है कि बड़ा भाई, कभी मजाक कर लिया तो कर लिया, वो दोस्ती है। गर्लफ्रेंड के साथ कभी मजाक कर लिया तो कर लिया। एंड स्पेशली हस्बैंड वाइफ और गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के रिश्ते में फ्रेंडशिप होनी इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि कभी-कभी ना ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है, इमोशन इमोशन वाली बातें, भारी भरकम बातें, आई लव यू, फिर वो आई लव यू बहुत बड़ा लगने लगता है, फिर वो बोझ बन जाता है, मर जाने की बातें, मिट जाने की बातें। तो ये चीज़ें स्टार्टिंग में तो अच्छा लगता है, लेकिन बाद में ना इंसान इन सारी चीज़ों से बोर हो जाता है। इसलिए फ्रेंडशिप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये ना आपके किसी भी रिश्ते को खूबसूरत बनाती है। चौथी चीज़, और मेरे मत से ये चीज़ किसी भी रिश्ते के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है कि आप दोनों के बीच में ना एक टीम भावना वाली बॉन्डिंग होनी चाहिए। टीम भावना, अभी कोई भी चीज़ होता है रिश्ते में ना हमारे अलग-अलग ओपिनियन होते हैं। किसी भी चीज़ में ऐसा होता है कि आप कहते हो कि मुझे वहाँ जाना है घूमने, आपका पार्टनर कहता है नहीं मुझे तो वो पसंद है। तो इसमें कोई गलत नहीं हो सकता, उनको वो पसंद है, उनको वो पसंद है। पर एक चीज़ हमें समझनी पड़ेगी कि हमें टीम की भावना रखनी पड़ेगी कि दोनों को ना मिल के जाना है, क्योंकि ये कोई वन वे नहीं है। कभी उनको आपका साथ देना पड़ेगा, कभी आपको उनका साथ देना पड़ेगा। तो ये चीज़ें टीम भावना से जितनी बिल्ड होगी ना उतनी ज़्यादा लंबी तक जाएगी। अदरवाइज लोगों के जस्ट ओपिनियन अलग होते हैं, प्यार तो होता है पर उनको लगता है कि मैं जो कह रहा हूँ वो सही है, एंड उनको लगता है कि नहीं वो कह रहे गलत है, मैं कह रहा हूँ वो सही है।
तो यहाँ से प्रॉब्लम ज़्यादातर शुरू होती है। पर हम जब ये करते कि कभी उनकी बात को समझने की कोशिश करते, शायद हमें पसंद नहीं है पर उन्हें पसंद है तो उनकी बात पे एग्री कर जाते। ये होती है टीम भावना। तो इससे क्या होता है कि आपकी टीम है ना हमेशा आगे बढ़ती है, आपका रिश्ता हमेशा मजबूत होता है। अदरवाइज वो वहीं पर टूट सकता है, वहीं पर बिखर सकता है। बहुत ही छोटी चीज़ पे झगड़ा हो सकता है, पर वो झगड़ा कितना बड़ा हो सकता है वो दोनों के हाथ में होता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें। ऐसे वीडियो और देखना चाहते हो तो इस चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करें। Thank you so much.